चलिए हम ये देखते हैं कि आखिरकार एक rhombus में उसके जो diagonals होते हैं वो perpendicular बाइसेक्टर होते क्यों हैं। जैसे कि अगर मैं इस rhombus की बात करूं तो rhombus एक parallelogram का बहुत स्पेशल केस होता है जिसमें चारों साइड बराबर होते हैं। ये बात सही है, तो इसी वजह से ऑपोजिट साइड्स तो पैरेलल होंगे ही, साथ ही साथ ये चारों साइड आपस में बराबर हो जाएंगे। और अगर मैं कुछ ऐसा rhombus ले लूं जिसमें चारों एंगल्स भी 90 डिग्री है तो इसे हम स्क्वायर बोलते हैं। स्क्वायर। तो सारे rhombus क्या हमेशा स्क्वायर होंगे? नहीं नहीं नहीं, नहीं, ऐसा नहीं होगा। हाँ, लेकिन सारे स्क्वायर हमेशा rhombus होंगे क्योंकि ये rhombus के सारे क्राइटेरिया को सेटिस्फाई करते हैं। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं ना कि rhombus में कभी भी सारे एंगल्स 90 डिग्री के ही हों, हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। जैसे ये वाला एक rhombus ले लीजिए। अब यहाँ पे ये डायमंड शेप्ड का rhombus है, ऑपोजिट साइड्स पैरेलल है और सारे इक्वल हैं। तो अगर मैं आपसे ये पूछूं कि इसका अगर मैं diagonals बनाऊंगा तो क्या वो perpendicular बाइसेक्टर होंगे? चलिए देखते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, इसको यहाँ से ऐसे ज्वाइन कर देता हूँ। पहले तो ये एक स्ट्रेट लाइन ही है, ये एक स्ट्रेट लाइन है कुछ ऐसी, ठीक है। तो इसका नेमिंग कर देते हैं कुछ ए बी सी डी। अब अगर मैं इस triangle, triangle A B C और ट्रायंगल ए डी सी की बात करूं, इस ऊपर वाले ट्रायंगल की और इस नीचे वाले ट्रायंगल की, तो क्या दोनों कॉन्ग्रुएंट होंगे? अब ये साइड जो है ए बी ए डी के बराबर है, बी सी जो है डी सी के बराबर है, और ये ए सी तो खैर कॉमन है ही। तो मुझे याद है कि अगर मैं साइड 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 क्राइटेरिया की बात करूं तो उस क्राइटेरिया से दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट होते हैं, यानी कि ये दोनों आपस में कॉन्ग्रुएंट हो गए side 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 S S S criteria के अकॉर्डिंग। और अगर दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हो गए तो इनके बाकी सारी कॉरेस्पॉन्डिंग चीज़ें आपस में बराबर होंगी, यानी कि ये एंगल जो है इस एंगल के बराबर होगा और ये वाला एंगल इस एंगल के बराबर होगा, और फाइनली ये वाला जो एंगल यहाँ पे है वो इस वाले एंगल के बराबर हो जाएगा। दूसरी बात ये कि ये जो ट्रायंगल ए बी सी है वो एक्चुअली में एक आइसोसेलीस ट्रायंगल है, क्योंकि ये दोनों इसके साइड्स आपस में बराबर हैं। तो एक आइसोसेलीस ट्रायंगल में जो बराबर साइड्स के ऑपोजिट एंगल होता है वो भी बराबर होता है, यानी कि ये एंगल इस एंगल के बराबर हो गया, यानी ये चारों एंगल आपस में बराबर हो गए, क्योंकि नीचे वाला ट्रायंगल भी तो आइसोसेलीस ट्रायंगल ही है। ये एंगल इसके बराबर है, ये एंगल इसके बराबर है, ये एंगल इसके बराबर है, तो सब आपस में बराबर हो गए। तो ये चारों एंगल तो बराबर हो गए। एक बात हमें पता चल गया। अब मैं क्या करता हूँ, इस ट्रायंगल ए बी सी का एक perpendicular खींचता हूँ यहाँ पे, मतलब मैं इसकी हाइट बनाने की कोशिश करता हूँ ठीक कुछ ऐसे, जो कि इस बेस के ठीक 90 डिग्री पे हो इसकी हाइट। अब आइसोसेलीस ट्रायंगल में जैसे ही हम हाइट बनाते हैं तो जो दो ट्रायंगल्स हमें यहाँ पे मिलते हैं, ट्रायंगल ए बी, इसको कुछ एम मान लेते हैं, ट्रायंगल ए बी एम और ट्रायंगल बी एम सी दोनों एग्जैक्टली एक दूसरे के मिरर इमेजेस होते हैं। यानी कि अगर मैं इस ट्रायंगल को घुमा के इस तरफ डाल दूं तो वो दोनों एग्जैक्टली एक दूसरे को सुपर इम्पोज कर देंगे।
इस वजह से मैं ये भी कह सकता हूँ कि ये जो साइड है यहाँ पे ए एम वो एम सी के बराबर हो जाएगा। ये यहाँ पे जो है ए एम, ये वाला पार्ट वो एम सी के बराबर हो जाएगा। यानी क्या मैं ये कह सकता हूँ कि ये जो बी एम है उसने इस ए सी को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। सेम लॉजिक अब मैं नीचे वाले ट्रायंगल में भी दे सकता हूँ कि अगर मैं इस आइसोसेलेस ट्रायंगल ए डी सी का परपेंडिकुलर खींच दूँ कुछ ऐसा, तो ये जो है इस ट्रायंगल के बेस को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करेगा, यानी कि ए एम एम सी के ही बराबर होगा। यानी कि ये बेसिकली जो इस ये डायगोनल हमें यहाँ पे मिला बी डी, वो इस ए सी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हो जाएगा इस वजह से। अब सेम चीज़ आप इस ट्रायंगल के लिए भी कर सकते हैं। मान लीजिए अगर मैं यहाँ पे ये वाला ट्रायंगल ले लेता कुछ बी डी सी और इसका मैं परपेंडिकुलर खींचता, क्योंकि ये तो आइसोसेलेस होगा ही, ये वाला साइड जो है इसके बराबर दिया ही हुआ है और ये इसका हाइट है, तो ये हाइट भी इसके इस बेस को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करेगा, जिसकी वजह से बी एम एम डी के बराबर हो जाएगा। और आप इधर वाला ट्रायंगल ले लीजिए, इस लेफ्ट साइड वाला ट्रायंगल, तो ये रहा ए एम जो कि इस बेस बी डी को फिर से दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेगा। इसी वजह से इसके जो diagonals होते हैं वो एक दूसरे का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स होते हैं।